मैं प्रिया सिंह Metta Sanvad के कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मेरे साथ हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की असिस्टेंट संस्कृत की प्रोफेसर डॉक्टर कौशल पवार जी। जय भीम।
जय भीम।
कौशल पवार जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, मैं आज अपने दर्शकों के लिए आपसे आपके जीवन के परिचय के बारे में जानना चाहूँगी। आपका अब तक का सफ़र कैसा रहा, आपके अनुभव कैसे रहे, कृपया करके हमारे दर्शकों को बताइए।
सबसे पहले Awaaz India channel का मैं आभार व्यक्त करूँगी। मेरा नाम डॉक्टर कौशल पंवार है, जैसा आपने खुद कहा। मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में मोतीलाल नेहरू कॉलेज में संस्कृत विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में काम करती हूँ। मैं हरियाणा के राजौंद गांव से कैथल जिले से हूँ, जो आज भी सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ है। जैसे कि आपने कहा कि मेरा सफ़र कैसा रहा, सफ़र तो बहुत कांटों भरा रहा, बहुत सारा स्ट्रगल हुआ, लेकिन उस स्ट्रगल में मेरे पिताजी का और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का, माँ सावित्रीबाई फुले का, इन सब का जो जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, वो कहीं ना कहीं उस जज्बे का मेरे भीतर भी कहीं ना कहीं रहा और उस जज्बे की बदौलत मैं यहाँ पहुँची। अगर मैं अपने स्कूली जीवन के बारे में अनुभव बताऊँ आपको, तो स्कूल का जीवन मेरा बहुत कड़वा रहा है और उस कड़वे अनुभव ने कहीं ना कहीं मुझे आगे बढ़ने में प्रेरणा दी है। मेरी स्कूली एजुकेशन मेरे गांव के गवर्नमेंट स्कूल से हुई। हमारा लड़कियों का स्कूल होता था, दसवीं तक का school, government girls senior government girls high school Rajound, वहीं से मैंने अपनी स्कूलिंग की है, दसवीं तक की पढ़ाई की। जो बच्चों को साथ जो होना चाहिए एक तरह से, जो जो अध्यापक की नज़र में भी होना चाहिए, विद्यार्थियों के नज़र में भी होना चाहिए। हमारे गांव में क्योंकि गांव के ही स्कूल के टीचर होते हैं, गांव के ही ज़्यादातर बच्चे होते थे, तो सबको पता होता था कौन किस जाति का है। यहाँ तक कि मास्टर भी नाम कई बार जाति के नाम से पुकारते थे, बाप के नाम से कई बार पुकारा जाता था, माँ का नाम लेके पुकारा जाता था। और क्योंकि मैं तो मेहतर समाज से हूँ, भंगी समाज जिसको कहेंगे, चूड़ा समाज, हमारे हरियाणा में चूड़ा बोला जाता है इसको, वाल्मीकि समाज से हूँ, तो सबको पता था मेरे क्लास में कि मैं वाल्मीकि समाज से हूँ। तो इसलिए बात बात पे कई बार खेलने का हो या कोई कल्चर, कोई ऐसी ऐसी एक्टिविटी हो, कहीं ना कहीं वो एहसास वो करवाते थे कि मैं कहाँ हूँ। अगर मैं जिक्र करूँ, हमारे यहाँ पानी उस तरीके से टूटी नहीं होती थी उस ज़माने में, घड़ा लेके आते थे हम लोग, मटके का घड़ा, मिट्टी का घड़ा होता था पानी के लिए, और पास में ही पड़ोस में ब्राह्मणों के घर थे, उनके यहाँ नलका होता था। मुझे आज भी याद है वो बहुत मतलब इतना कड़वा अनुभव कि जब हम पानी पीने के लिए जाते थे उस नलके पे, तो जो ब्राह्मणी थी उसकी, जैसे ही सारे बच्चे पहन के मतलब पानी पीने के लिए आते होते थे, जब भी मैं पानी पीने के लिए आती वो मुझे धक्का दे के मारा उसने एक दिन तो कि हट हमारा पानी ना कड़वा पानी देना शुरू कर देगा। मुझे ये बात बहुत तीखे से चुभी कि मेरे पानी पीने से कड़वा कैसे पानी देना शुरू करेगा, खरा पानी कैसे देना शुरू करेगा। असल में उसके पीछे रीजन ये था कि क्योंकि हम लोग गरीब थे, हमारे पास वर्दी के उस तरीके से पैसे नहीं होते थे। हम लोग सरकारी स्कूल से जो कपड़ा मिलता था वो कपड़ा सिला के पहनते थे, और उस जमाने में सरकारी स्कूल में नीला कपड़ा दिया जाता था। क्या रीजन था नीला कपड़ा देने का, मुझे आज तक भी नहीं समझ आया, लेकिन नीला कपड़ा दिया जाता था। जो स्कूल की यूनिफॉर्म थी वो सफेद होती थी, सफेद तीन दिन सफेद दुपट्टा, सफेद कमीज और सफेद सलवार, और तीन दिन बदल जाती थी, सफेद दुपट्टा और पिंक कमीज और सफेद सलवार। लेकिन हम जितने जो ऐसे बच्चे थे वो सब के सब नीला कपड़ा पहनते थे, तो वो दूर से ही पहचाने जाते थे कि ये लोग ऐसी हैं, क्योंकि एकदम डिफरेंट दिखता था उनकी वर्दी। मुझे क्योंकि उस वक्त इतनी उस तरीके से समझ नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे मुझे समझ बनती गई। ये समाज इतना मतलब जातिवादी है, इतना संकीर्ण जातिवादी है कि खुद ही सिखा देता है बच्चे को हम किस जाति के हैं। तो मुझे बड़ा कोफत होती थी इसको देख के कि ये ये कपड़ा क्यों दिया जाता है हमें। आपको जानकर हैरानी होगी, दर्शकों को भी होगी कि उस वक्त भी जब मुझे मेरे गांव में, मतलब मेरे स्कूल में जब मुझे कपड़ा दिया गया, सरकारी स्कूल में आता था सरकार की तरफ से कपड़ा वर्दी के लिए, तो जब मुझे कपड़ा दिया गया, मैंने उस कपड़े को जाके मैंने मेरे चाचा को बताया, मगर ये वाला तो मैं नहीं सिलवाऊंगी, इसलिए नहीं सिलवाऊंगी क्योंकि ये लोग सारे के सारे इसी वजह से हमें धक्का देते हैं, पानी पीने नहीं देते। और बाद में मैंने जब कि कहा जैसे कि आपको कि मटका भी रखा गया, उसमें भी हमें पानी नहीं पीने दिया जाता था। किसी को भी पहचानने की ज्यादा जरूरत ही नहीं पड़ती थी, वो एकदम पहचाने जाते थे। तो मैंने बहुत लड़ाई की मेरे घर में, और पता नहीं क्या बात थी, क्योंकि पिताजी की मैं शायद अंतिम संतान थी, वो मेरी बात बहुत मानते थे और उन्होंने जिद करके ये कहा कि ठीक है, अब की बार सिलवा लेते हैं, अगली बार से मैं तुम्हारे लिए सफेद कपड़ा लेके आऊंगा। तो उन्होंने बड़ी मुश्किल से मतलब मेरे लिए सफेद कपड़ा जुटाया था, और मुझ में आज इतना साहस नहीं है कि मैं उस घटना को याद करूं कि वो सफेद कपड़ा आया कहाँ से था। बस अंतिम उसमें मैं सिर्फ ये कहूंगी कि मेरे पिताजी ने मुझे एक एक ही बात कही थी कि जो सफेद कपड़ा होता है ना, अगर वो दुकान पे रखा हो तो कपड़ा कहलाता है, अगर वो किसी अर्थी पर डाल दिया जाए सफेद कपड़ा तो वो कफन बन जाता है।
और मरने के बाद सब कुछ खत्म हो जाता है। वो सफ़ेद कपड़ा अगर कोई पहन ले तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो जिसके ऊपर डाला गया था वो उठ के उसके पास आ जाएगा। मतलब आप ये देखिए कि मतलब पता नहीं क्या था, वो खुद विश्वास रखते थे कई सारी चीज़ों में, लेकिन उन्होंने मेरे दिमाग में ही बचपन से ही ऐसी चीज़ें डाली कि मुझ मुझमें अंधविश्वास अपने आप मिटता चला गया। ये सावित्रीबाई फूले का योगदान कहें, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का कहें, क्योंकि मैं तो वो तो अनपढ़ थे, उन्होंने तो सुना सुनाया, कभी सुना होगा किसी से, मुझे नहीं पता किस वक्त कहाँ से सुना, लेकिन उन्होंने ये बिल्कुल एकदम मुझे आज भी मतलब उनकी इतनी इतनी ये ये वाली जो घटना है मुझे इतने गहरे से समझ बनी इसकी कि मैं मेरे अंदर मतलब डरपोक या अंधविश्वास नाम की चीज मिटती चली गई धीरे धीरे। ऐसे करते हुए स्कूलिंग करके फिर ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन की एक घटना का अगर जिक्र करूं, मुझे बड़ी हैरानी है कि मतलब जो लोग काम को किस नज़रिए से देखते हैं। मैंने अपने ग्रेजुएशन में उसी सड़क पे काम किया जहां मेरा कॉलेज था। मैं कॉलेज में पढ़, पढ़ती थी, बाहर सड़क पे काम करती थी। ठीक ऐसे करते हुए यूनिवर्सिटी तक पहुंची। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से मैंने एमए किया। एमए के दौरान भी आपको मैं बता देती हूँ दर्शकों को कि मैं मेरी नानी के साथ मैला उठाने जाती थी, और क्योंकि मेरी नानी ये काम करती थी, उनकी तबीयत बुजुर्ग भी हो चुकी थी, अकेले रहती थी मेरी नानी उस वक्त घर पे। मेरी माँ तो मेरे गांव में रहती थी, तो मेरी नानी के साथ रही मैं कुछ दिन। और क्योंकि मेरा जो मामे हैं, जो नानके मेरे हैं, वो मेरे यूनिवर्सिटी के पास ही पढ़ते थे, तो मैं मेरी नानी के साथ अक्सर कूड़ा उठाने जाती थी, मैला उठाने जाती थी, और अचार जो वो देते वही मुझे मिलता था। मतलब आप ये देखिए कि जब मैंने स्कूलिंग की उसके बाद यूनिवर्सिटी की, एक जैसी स्थितियां रही, कोई ऐसा बदलाव कोई नजर नहीं आया। लेकिन इतना बदलाव जरूर हुआ कि मैंने जब मैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में पढ़ी तो मैंने बाबा साहब को पढ़ना शुरू किया, माता सावित्रीबाई फुले को पढ़ा। और जब मैं सावित्रीबाई फुले को पढ़ रही थी तो मुझे एकदम लगा कि ये सारी चीजें तो मेरे साथ भी हुई हैं, लेकिन मैं तो कल्पना करके ही सिहर जाती हूँ कि उन्होंने उस जमाने में, मतलब मैं 2000 की बात कर रही हूँ, 2001 में मैंने एमए किया अपना, मैं 2001 में ये बात महसूस कर रही थी कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैं झुग्गी झोपड़ियों में रह रही हूँ। जब मतलब वहाँ जो स्थिति है, उससे पहले मैं मेरी नानी के साथ मैला उठाने के लिए जाती थी। अब सावित्रीबाई फुले कैसे पढ़ाती थी लड़कियों को, अभी तक भी अकल्पनीय मुझे लगता है। लेकिन उनसे ना जबरदस्त प्रेरणा मिली। एक तरफ ये लगा कि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। मेरे पिताजी ने, जिसको हम चाचा कहते हैं, बहुत कूट कूट के भर रखा था कि कलम उठाना हो या साफ सफाई का काम करना हो, दोनों में कोई अंतर नहीं है। पता नहीं उनकी ये धारणा कैसे थी, लेकिन ये धारणा मुझे भी बनी कि कोई भी काम छोटा मोटा नहीं होता। आप देखिए, मैं एमए के दौरान भी सफाई करने का काम करती थी, और ऐसे करते हुए फिर डीएवी कॉलेज से बीएड किया, फिर उसके बाद एमडी यूनिवर्सिटी से मैंने एमफिल किया। एमफिल तक के सफ़र के बाद मैंने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में ज्वाइन किया। और हैरानी होगी आपको जानकर कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जो मेरे दिमाग में जो एक इमेज ऐसी बनी हुई थी कि बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, प्रोग्रेसिव यूनिवर्सिटी है, उसमें भी मैंने इसी कड़वे अनुभव को देखा कि जब ये मैंने सुना कि जिस सीट पे मैं बैठती हूँ उस बेंच पे कोई नहीं मेरे साथ बैठेगा। अगर किसी को ये पता चल जाए, कोई नहीं मेरे, मेरे साथ बैठता था, अगर इस ये पता चल जाए कि ये बेंच जिस पे मैं बैठती हूँ भंगी समाज की महिला मतलब लड़की बैठती है इस पे, तो कोई मेरे साथ बैठना पसंद नहीं करेगा। ये मेरे लिए इतना भयानक कड़वा अनुभव था कि इन्होंने मेरी पूरी के पूरी लाइफ को बदल के रख दिया। और जेएनयू तक के सफ़र के तक मैं अपने आप को ये कह सकती हूँ कि मैं लगभग पूरी तरह से अम्बेडकरवादी हो चुकी थी। इस दौरान बहुत सारे फेजेज आए, लेकिन अम्बेडकरवादी होने के बाद इतना जुनून महसूस किया कि सारी की सारी चीज़ों को ताक पे रख के आगे बढ़ती चली गई मैं। और आज आपको मैं बता दूँ कि बाबा साहब की ही बदौलत है और मेरे पिताजी का संघर्ष है, उसकी प्रेरणा है। उन्होंने अपने जीवन को खून पसीने से मेरे जीवन को सींचा है। मैं अमेरिका तक पहुँची। इन सारी चीज़ों को, अनुभवों को गुजरते हुए, सामना करते हुए मैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में अपने पीएचडी के लिए पहुँची और वहाँ से निकलते हुए ये तपा है, मैंने अपने जीवन को तपाया है। और उस तपने का परिणाम ये हुआ, बाबा साहब का जो मिशन था उसको लेते हुए ये हुआ, सारी चुनौतियों को पार करते हुए आज मैं उसके बराबर की यूनिवर्सिटी में, दिल्ली यूनिवर्सिटी जो मोस्ट पॉपुलर यूनिवर्सिटी है, जेएनयू के लगभग बराबर में है, इंडिया की बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी मानी जाती है। और उस यूनिवर्सिटी में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी मेरा कॉलेज मोतीलाल नेहरू कॉलेज एक बड़ा कॉलेज, एक नामी गिरामी कॉलेज है, उसमें मैं आज असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में काम कर रही हूँ। संस्कृत पढ़ाती हूँ, संस्कृत की विद्यार्थी हूँ, रिसर्च स्कॉलर हूँ और संस्कृत में ही आज भी मेरा काम जारी है।
कौशल पवार जी, आपको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की वजह से विदेशों में जाने का मौका मिला, तो आप अब तक कहाँ कहाँ गए हैं और अपना अनुभव शेयर कीजिए हमारे दर्शकों के साथ।
आ, सबसे पहले मैं 2012 में आ, अमेरिका गई। ये मेरा फर्स्ट अनुभव था विदेश का। और मैं जब जहाज में बैठी तो मुझे लगा एकदम कि मतलब इनफैक्ट दर्शकों को मैं बताना चाहूँगी कि मुझे रास्ते में बहुत रोना आया। अमेरिका का आधा रास्ता लगभग मैंने रोते हुए तय किया था और उस रोने के पीछे बहुत सारे सवाल थे, बहुत सारी मतलब अपने ऊपर ये लग रहा था कि कैसे पहुंची, कैसे कैसे क्या क्या किया। लेकिन खैर पहुंची, बाबा साहब को जाता है ये क्रेडिट। और जो सबसे ज़्यादा जो एक्साइटमेंट थी वो ये कि ऐसी जगह को देखूं जहां बाबा साहब गए थे, क्योंकि बाबा साहब के लिटरेचर को पढ़ चुकी थी। हालांकि अभी भी मेरा अध्ययन अधूरा है और ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है। 2012 में मैं एक कॉन्फ्रेंस में गई थी, संस्कृत डिपार्टमेंट का एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी, वैदिक वे, वेव के ऊपर थी, World Association for Vedic Study ऐसा समथिंग करके नाम था उनका।
वेव्स उसको शॉर्ट फॉर्म में कहेंगे, यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स में, उसमें मैंने पेपर पढ़ा था। और वहाँ से ही एक अपने मतलब मेरा जो 2012 का मेरा पहला या विदेश यात्रा थी अमेरिका में, तो उसी दौरान एक हमारे मिशनरी साथी हैं राजू कामले जी, उनको पहले ही पता लग चुका था। उस पता लगने का भी एक खास वजह थी, क्योंकि 2012 में दर्शकों को याद होगा कि सत्यमेव जयते आया था और वो इंटरव्यू टेलीकास्ट हो चुका था 10 तारीख को। 10 तारीख को के ठीक जस्ट दो दिन बाद मेरा विदेश यात्रा थी अमेरिका में। तो अमेरिका तक ये सूचना पहुँच चुकी थी और ये भी सूचना पहुँच चुकी थी कि मैं अमेरिका आ रही हूँ। तो वहाँ के लोगों में बहुत उत्साह था मिलने के लिए, तो उन्होंने खूब मुझसे बात की, ईमेल वगैरह भेजे। तो मैंने उनको कहा कि मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मुझे भी अच्छा लगा बहुत कि उन, वो मुझे बुला रहे हैं। तो उन्होंने एक टॉक ऑर्गेनाइज की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, और क्योंकि कोलंबिया यूनिवर्सिटी में बाबा साहब पढ़ चुके थे, मेरा एक दिली इच्छा थी कि मैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी देखूँ। मैं वहाँ फिर बोलने के लिए गई। राजू कामले जो इंटरनेशनल अंबेडकर मिशन का जो चलाते हैं, उन्होंने मुझे आमंत्रित किया। मैंने वहाँ पे बोला situation of Shudras in Vedas इस पे, और इसको चेयर किया एक डॉक्टर क्रिस्टोफर क्वीन, उन्होंने चेयर किया था उस सेशन को। ये डीन रह चुके हैं स्टूडेंट्स फैकल्टी के हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के, उन्होंने चेयर किया, मुझे सम्मान दिया, बहुत अच्छा लगा मुझे। अपने आप को पूरा एक तरह से मैंने वहाँ जिस तरीके से शूद्रों की हालत है, वेदों से लेकर पूरा वैदिक में फोकस मैंने रखा था, उस पर मैंने अपने पेपर को पढ़ा। फिर उसके बाद हमारे कुछ साथी जो भारत से जो गए हुए हैं, उन्होंने फिर डिनर ऑर्गेनाइज किया, वहाँ पे भी काफ़ी अच्छी चर्चा हुई। एक राजवीर हैं वहाँ पे, हर येल यूनिवर्सिटी में उस वक्त थे, राजवीर जी से संपर्क हुआ। सबसे ज़्यादा जो अच्छा एक्सपीरियंस रहा वो राजू कामले के इस प्रोग्राम के साथ रहा जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में हुआ। और साथ ही साथ राम बाबू गौतम जी न्यू जर्सी के जो हैं अम्बेडकरी साथी हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं, कविताएं लिखते हैं। राम बाबू गौतम जी, राजवीर जी ने दोनों ने ऑर्गेनाइज किया एक मीटिंग, डिनर किया, उसमें खुल के चर्चा हुई और खासकर दलितों के अंदर भी किस तरीके से दलितज्म है, किस तरीके से जातिवाद है, इस विषय पे खुल के चर्चा हुई। उसमें बहुत अच्छा लगा, एकदम लगा कि हम लोग जो यहाँ तक पहुँचे हैं, हम आभारी हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के। अगर बाबा साहब अंबेडकर ना होते तो हम वहाँ तक जाने के सोच भी नहीं सकते थे। उसके बाद मेरी दूसरी यात्रा हुई। आप ये देखिए कि उसके बाद तो फिर विदेशों में जाने का एक तरह से जुनून पैदा हो चुका था। मैं उन सारी जगहों पे जाना चाहती हूँ असल में जब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर गए थे।
जहाँ जहाँ वो गए, ऐसा लगता है मुझे कि जैसे उनके उनके उन उन सारे कदमों को देखना, उन सारे कदमों के ऊपर चलना मेरे लिए किसी मंदिर से कम नहीं है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी में जाके आई, वहाँ जहाँ लाइब्रेरी है, जहाँ पर स्टेचू बाबा साहब का लगा हुआ है, मतलब उस मसीहा को देख के आँखों में पानी भी आया, बहुत सारा जुनून भी लगा कि कैसे वो लोग रहे, किस तरीके से वो यहाँ तक पहुँचे थे, बस हम तो कल्पना ही कर सकते हैं। उसके बाद मेरी दूसरी विदेशी यात्रा रही स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड में जनेवा में मैं गई 2013 में। ये ऑर्गेनाइज किया था एक अपने मिशनरी साथी हैं संजोय बैरुआ। ये वर्ल्ड बैरुआ ऑर्गेनाइजेशन था, लिबरेशन और इंटरनेशनल बुद्धिस्ट रिलीफ, इन्होंने ऑर्गेनाइज किया हुआ था। बेसिकली यूएनओ का प्रोग्राम था ये। यूएनओ में रिप्रेजेंटेशन था वर्ल्ड बैरुआ ऑर्गेनाइजेशन का, लिबरेशन का और इंटरनेशनल बुद्धिस्ट रिलीफ का। उन्होंने यूएनओ में सवालों को उठाया था और मेरा जो टॉपिक था वो था Dalit atrocities in India, Dalit atrocities on Dalit women in India. इस पे मैंने यूएनओ में अपनी बात रखी थी। ये बेसिकली ह्यूमन राइट्स काउंसिल का कॉन्फ्रेंस थी, तीन दिन की, दस चौदह दिन की थी कॉन्फ्रेंस, मुझे एग्जैक्ट अभी डेट याद नहीं है, लेकिन इसमें मैं गई थी बोलने के लिए। ये अनुभव इस रूप में ज़्यादा अच्छा रहा कि जो अपने यहाँ से जो इंडियन एम्बेसडर थी उन्होंने दलित एट्रोसिटी पे बोला, उसके ठीक पैरेलल में ऑर्गेनाइजेशन का जो रिप्रेजेंटेशन था उसमें इंडिया की तरफ से मैंने बोला, और भी कई ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ से पार्टिसिपेट किया था। बहुत अच्छा अनुभव एक तरह से रहा। उसके बाद मेरी यात्रा थी, आप सुनते जाइए, मेरी बहुत लंबी यात्राएँ हो चुकी हैं। उसके बाद मैंने मैं कनाडा गई। कनाडा में टोरंटो में मेरा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस था, international conference on humanities, society and culture. Basically मेरा जो रिसर्च एरिया है वो हिंदू सोशल ऑर्डर पे है, कास्टिज्म पे है, और संस्कृत टेक्स्ट में किस तरीके से वर्ण व्यवस्था है, उसका प्रारूप क्या है, कैसे वो सोसाइटी को प्रभावित करता आया है और करता था, ये पूरा मेरा फील्ड एक तरह से रिसर्च का है। तो मैं संस्कृत तक सीमित नहीं रहती, मेरा इंटरडिसिप्लिनरी एक तरह से है। आखिर बाहर की संस्कृत की दुनिया के लोगों, बाहर के लोगों को भी पता तो चले कि आखिर संस्कृत में है क्या। कुछ चीजें संस्कृत में बहुत नकारात्मक हैं, बहुत ज्यादा नकारात्मक है, लेकिन कुछ चीजें पॉजिटिव भी हैं। मैं दोनों को लेके चलती हूँ, उसके साथ साथ हिस्ट्री को भी लेके चलती हूँ। सोशल सिस्टम हमारा कैसा रहा है, प्रैक्टिकली में वो चीजें कहाँ तक हमें प्रभावित की हैं। मेरा टोरंटो का टॉपिक था Vedic living in modern world, contradiction of contemporary Indian society. इस पे मैंने अपना प्रेजेंटेशन दिया। उसके बाद फिर मेरे नेक्स्ट जो ट्रिप मेरा था दोबारा अमेरिका का था। दोबारा अमेरिका में मैंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में मैंने अपना पेपर पढ़ा, वेस्ट ईस्ट इंस्टीट्यूट ने ऑर्गेनाइज किया था। ये एक तरह से एजुकेशन, ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंस को लेके कॉन्फ्रेंस था। इसमें मैंने फिर अपना पेपर पढ़ा, language and inequality, Dalit language and Dalit literature, जो चेयर किया चाइना के एक प्रोफेसर थे उन्होंने। उसके बाद मैं लंदन तक पहुँची हूँ। अभी मैं लंदन होके आई हूँ 2016 में, अगस्त में। लंदन में इंटरडिसिप्लिन सोशल साइंस कॉन्फ्रेंस था, जिसमें इंपीरियल कॉलेज में मैंने अपना पेपर पढ़ा। मेरे पेपर का जो टॉपिक था वो बाबा साहब के ऊपर था, female emancipation based upon doctor Ambedkar perspective. इसमें मैंने हमारे जो संस्कृत ग्रंथों में जो महिलाओं की स्थिति है वो क्या उद्धार की बात करते हैं और बाबा साहब आम्बेडकर ने महिलाओं के लिए क्या काम किया, एक तरह से आप कंपैरेटिव स्टडी कहिए। सर टेक्स्ट कहती हूँ कि बाबा साहब ने इतना ज्यादा लिखा है हर एक चीज के ऊपर कि इतना अथाह समुद्र है, उस समुद्र में से एक छोटा सा पार्ट मैंने अब की बार लिया था और वो मैंने इंपीरियल कॉलेज में पढ़ा। मुझे सबसे ज्यादा खुशी इस बात की थी कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने वहां से पीएचडी अपना किया था, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स। यही मेरा जाने का मकसद भी था। इंपीरियल कॉलेज में तो था ही, लेकिन बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जहां से पोस्ट डॉक्टरेट करके आए थे उस जगह को छूना ही मेरे लिए एकदम मतलब अपने जीवन का धन्य एक तरह से करना था। मैं वहां गई, बाबा साहब को मतलब धन्यवाद तो नहीं दिया क्योंकि धन्यवाद के काबिल भी मैं अपने आप को नहीं मानती, लेकिन एक तरह से पूरा एक जुनून एक, एक पैदा हुआ उनको देख के, जिस तरीके से मतलब अक्षर को भी बदल और भी अगर और भी बाबा साहब भीमराव अंबेडकर पैदा हो तो भारत कैसा बने। हालांकि मुझे इसमें उम्मीद कम नजर आती है कि बाबा साहब जैसे दोबारा पैदा होंगे, लेकिन लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में गई। फिर उसके बाद जो बाबा साहब की बदौलत ही था, मैं House of Common, House of Lord दोनों में मैंने विजिट किया और इसका सारा श्रेय जो जाता है देवेंद्र प्रसाद जी को जाता है। लंदन के लोगों को बहुत ज़्यादा उत्साहित थे, जितना उत्साह मेरे अंदर था कि मैं लंदन जा रही हूँ, उससे कई गुना ज़्यादा उत्साह उन लोगों को था कि मैं लंदन पहुंचूंगी। और जैसे ही मैं लंदन वहाँ पहुंची, मुझे रिसीव करने के लिए आए और रिसीव करने के लिए आए। फिर उसके बाद उन्होंने मुझे चाय नाश्ता किया। मुझे लंदन पहुंचने के बाद अपने लोगों के साथ जब मैं बीच में पहुंची, मुझे लगा ही नहीं कि मैं भारत में हूँ या लंदन में। उन्होंने खाने से लेके मेरे ध्यान रखने से लेके हर एक चीज़ का ध्यान रखा। मैं धन्यवाद देती, देती हूँ पूरा मतलब अपने लंदन के लोगों का। और देवेंद्र प्रसाद जी ने जो मेरे लिए किया, उसके बाद फिर सब लोगों ने वहाँ वाल्मीकि टेम्पल पे उन्होंने मेरा ऑर्गेनाइज किया प्रोग्राम। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर भवन में मैं गई, वहाँ पे एक टॉक रखा गया। फिर उसके बाद बुद्धिस्ट टेम्पल में गई, बुद्धिस्ट टेम्पल में बहुत अच्छी चर्चा हुई भंते जी के साथ। पूरा उन्होंने, बल्कि इवन जो बाबा साहब के साथ अंतिम क्षणों में थे, उन्होंने बताया मुझे मेरे मतलब बोलने से पहले कि बाबा साहब की जो जो अंतिम जो चीज़ें थी, बुद्धा एंड धम्मा जो लिखा, जो उनके साथ रहे हैं, उन्होंने ये वादा किया अंबेडकर भवन पे उनकी पूरी जो उनकी अंतिम जो चीज़ें थी, जो वो प्रयोग की दैनंदिन प्रयोग की चीज़ें थी, जो उनका कोट था, उनकी अपनी यादें यादें थी, वहाँ अंबेडकर म्यूजियम में रखी गई। हालाँकि जो बाबा साहब के साथ रहे वो अंतिम उस वादे को पूरा नहीं कर पाए थे जो लंदन में उन्होंने वादा किया था, क्योंकि इसी दौरान उनकी डेथ हो चुकी थी, परिनिर्वाण हो चुका था, लेकिन उनके बेटे ने उनको पूरा किया। और ये मुझे जान के और ज़्यादा फ़ख्र महसूस हुआ कि हमारे मिशनरी साथी, हमारे जो अम्बेडकरवादी लोग हैं, हमारी इन सारी विरासत को, बेसिकली हमारी विरासत यही है। और मैं, मेरी जो विरासत मैं बीच में आपको बताना चाहूँगी, हमारे यहाँ वाल्मीकि कम्युनिटी में जो महिलाएँ या जो पुरुष काम करते हैं ना दूसरों के घरों में, उनको बोलते हैं कि ये हमारा घर है, जिनके घरों में काम करने जाते हैं, वो विरासत है उनकी, ये हमारी जागीरदारी है। मतलब वो मैला उठाने वालों को जागीरदारी बोलते हैं, मतलब इनके घरों में कूड़ा उठाया, इनके घरों में कूड़ा उठाया, ये आपके घर है, ऐसे बोला जाता है कि ये मेरे घर है। मेरे घर का मतलब कि इनके घर पे मैला उठाने का अधिकार मेरा है, वो उसको जागीर बोलते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप देखिए ना, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जो जागीर है, जो हमारी जागीर है, वो तो वो थी हमारे दिमाग में कूट कूट के, हमारे लोगों के, मेहतर समाज के, वाल्मीकि समाज के लोगों में कूट कूट के ये भर दिया गया कि ये कूड़ा कटरा कट, कचरा मैला यही तुम्हारी जागीर है। तो वहाँ इस जब मैं बोली, मुझे ये दोनों चीजें एकदम कंपैरिजन की, मुझे लगा कि देखिए किस तरीके से गुमराह किया जाता है हमारे अपने लोगों को। और इस विषय पे मैंने बहुत अच्छे से वहाँ पे चर्चा की, बहुत अच्छा लगा। भारुलता कांबले जी ने मेरा बहुत सहयोग किया। हमारे, मेरे ही गांव के, एक पड़ोस के गांव के हैं, कर्नल बेटे जैसे हैं, उन्होंने बहुत सहयोग किया। फिर वहाँ जो मिशनरी जितने भी साथी थे, वो सारे के सारे लोग, सारी चीज़ें उन्होंने ऑर्गेनाइज की, खाना से लेके मतलब हर तरह से उन्होंने सहयोग किया। बहुत खुल के चर्चा हुई। वाल्मीकि टेम्पल पे भी मैंने खुल के चर्चा की। और मैं आपको ये बता दूं, वहाँ मैंने टेम्पल पे एक ही बात ज़्यादा उजागर की, वो ये कि उनका जो टेम्पल है भव्य है, बहुत बड़ा टेम्पल था, लेकिन जो तस्वीर थी उसके नीचे लिखा हुआ था, रघुकुल रीत सदा चले आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। मैंने यही सवाल उठाया, मैंने कहा देख छोड़ दीजिए आपकी आस्था क्या है, मैं उसके ऊपर सवाल नहीं उठाना चाहती, मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि ये जो कोटेशन है ये वाल्मीकि की नहीं है, ये तो रामचरितमानस का अवधी भाषा का लिखा हुआ है और तुलसीदास ने जो लिखा वो ब्राह्मण था, वो वाल्मीकि है ही नहीं। वाल्मीकि का जो रामायण है वो संस्कृत में लिखा हुआ है, जिसको आप वाल्मीकि ऋषि के नाम से, जिसको वाल्मीकि टेंपल आप लोग कह रहे हैं, उसमें जो आपने तस्वीर जो लगाई हुई है, उस तस्वीर में तो आपके संस्कृत के रामायण का ज़िक्र ही नहीं है। वहाँ तो आपने तुलसीदास को बिठा रखा है। तो इन सारे सवालों पर भी सोचने की आवश्यकता है। आस्था अपनी जगह है, लेकिन स्कॉलरली अगर आप इन सारी चीज़ों को देखेंगे तो एक बेहतर मतलब बेहतर समाज की जो सबसे ज़्यादा जो विडंबना है वो आस्था से ज़्यादा चीज़ों को सोचते हैं। मैंने इसी सवाल को वहाँ पर उठाया अच्छे से। फिर अंबेडकर भवन में बहुत सारे लोगों से मुलाकात हुई, उन्होंने मुझे बहुत अच्छी मोमेंटो भेंट की, मेरे लिए एक तरह से विरासत है, बहुत अच्छा लगा। मैं दर्शकों को ये कहूँगी कि हम लोगों को बाहर निकलना चाहिए। जब तक हम विदेशों में जाके बाबा साहब की डिग्रियाँ जहाँ से उन्होंने ली हैं उन जगहों पर जाके प्रेरणा नहीं लेंगे तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम अधूरे रखेंगे अपने ज्ञान को। प्रैक्टिकल ज्ञान आप वहीं से लेंगे जहाँ जहाँ वो गए, जहाँ जहाँ मैं कहूँगी कि मैंने वो जगह देखी हाउस ऑफ कॉमन में जहाँ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ, और जब मैंने वो जगह देखी तो मेरी आँखों में जहाँ पानी था वहाँ अपने आप में गर्व महसूस हो रहा था।
इसी के साथ हम Metta Sanvad के कार्यक्रम में छोटा सा ब्रेक लेते हैं और इस ब्रेक के बाद आपको मिलवाते हैं फिर से डॉक्टर कौशल पंवार जी से। ब्रेक के बाद एक बार फिर से मैं डॉक्टर कौशल पंवार जी का हार्दिक स्वागत करती हूँ Metta Sanvad के कार्यक्रम में। जैसा कि हालाँकि हाल ही में कौशल पंवार जी आप लंदन होके आई, आप अपने अपने हमारे दर्शकों को बताया है, तो आपको वहाँ पर जो लोगों ने मान सम्मान दिया, इतना मान सम्मान मिला लोगों द्वारा, तो उस विषय में आप क्या कहेंगी और आपका अनुभव कैसा रहा उन लोगों के साथ, तो आप बताइए हमारे दर्शकों को।
मैं सबसे पहले तो लंदन के लोग जो भारत से गए हुए हैं उनका आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे इतना मान सम्मान दिया। मैं जैसे ही लंदन एयरपोर्ट पे पहुँची, हीथ्रो एयरपोर्ट टर्मिनल फोर पे, मुझे प्रीतम मट्टू जी लेने के लिए आए गाड़ी में, वो मुझे लेके गए। वहाँ से हम लोग फिर मुझे वो अपने चाय नाश्ता करवाने के बाद घर से फिर वो मुझे मेरे कॉलेज इंपीरियल कॉलेज छोड़ के गए। वहाँ मैं दो दिन रही। मेरा जो कॉन्फ्रेंस थी चार दिन की कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के बाद फिर मुझे मेरे लोगों ने बहुत ज़्यादा मान सम्मानित किया और लगभग लंदन के चार स्टेट मैंने विजिट किए। मतलब आप देखिए कि पूरा फिक्स था, इतने बजे इस जगह पे पहुँचना है, इतने बजे इस जगह पे पहुँचना है, ऐसे करते हुए मैंने कवर किया। और बहुत सारे लोगों के साथ तो छूट भी गया जिनके पास मैं नहीं जा पाई, क्योंकि समय बहुत फिक्स था। मैं सिर्फ सात ही दिन वहाँ रही, सातवें दिन तो मेरी फ्लाइट थी।
मैं आभारी हूँ देवेंद्र प्रसाद जी का, जिन्होंने सबसे पहले मुझे आके, मुझे लेके गए वाल्मीकि टेंपल में। वाल्मीकि टेंपल में जो जो उनके वाल्मीकि टेंपल के जो प्रेसिडेंट थे ज्ञानचंद जी ज्ञानचंद जी ने मुझे सम्मानित किया। उसके साथ बहुत सारे जो वहाँ के जो यूथ था, खासकर यूथ, लड़के लड़कियाँ, यंग लड़के लड़कियाँ थे, उन्होंने बहुत मान सम्मान किया। उसके बाद मेरा टॉक रखा, उसके ऊपर डिस्कशन हुआ। और एक अच्छी बात ये थी कि उन्होंने सत्यमेव जयते वाला जो एपिसोड था, उसको भी उन्होंने शो किया पूरे दर्शकों के सामने। और वहाँ का जो जो सेंट्रल वाल्मीकि सभा इंटरनेशनल के जो प्रेसिडेंट थे फकीर चंद सोहता जी, उन्होंने मुझे मान सम्मान किया, एक मतलब मेडल डाल के। वहाँ के जो प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी जो थे, सेक्रेटरी उनके थे जो पूरा इंटरनेशनल वाल्मीकि सेंट्रल सभा के थे, उन्होंने भी बहुत मान सम्मान किया। उन्होंने मुझे आमंत्रित किया बुलाने के लिए, फिर उसके बाद उन्होंने डिनर इनवाइट किया। और सबसे अच्छी बात थी ये थी कि इतना भव्य मतलब उनका डिनर टेबल था। यहाँ तो हम शादियों में ऐसा ऐसा देखते हैं, मतलब हमारे लोग इतने इकोनॉमिकली भी, सोशल तो है ही, इकोनॉमिकली भी वो लोग इतने स्ट्रोंग हो चुके हैं। लगभग 20-25 लोगों का उन्होंने डिनर वहाँ इनवाइट किया। मुझे तो लगा ही नहीं कि मैं लंदन में हूँ, ऐसा लग रहा था जैसे मैं भारत में हूँ और भारत का खाना खा रही हूँ। मतलब जरा सा भी एक बार भी महसूस नहीं हुआ कि मैं बाहर आई हुई हूँ। उन लोगों ने इतना प्यार सम्मानित किया, इतना इतना ज़्यादा एक तरह से वो किया। फिर उसके बाद अगले दिन हम बुद्ध बुद्ध विहार में गए। बुद्ध विहार में मुझे उन्होंने कप भेंट किया जिसपे बुद्धिस्ट टेंपल वहाँ का लिख दिया उन्होंने मुझे। और भंते जी थे, पूरा बुद्धिस्ट पे उन्होंने प्रकाश डाला, किस तरीके से उन्होंने पूरा मतलब इंडिया में भी वो लोग एजुकेशन पे काम कर रहे हैं। वहाँ का बुद्धिस्ट टेंपल जो है इंडिया में भारत के लोगों के ऊपर एजुकेशन के ऊपर काम कर रहा है। ये बहुत अच्छी मुझे बात लगी उनकी। उसके बाद हम लोग फिर आम्बेडकर भवन गए। आम्बेडकर भवन में जहाँ रत्तू जी थे, जिन्होंने वादा किया था कि अंबेडकर भवन में मैं पूरी के पूरी चीज़ें म्यूजियम में रखवाऊंगा। इसी दौरान उनकी डेथ हो गई थी। फिर उनके बेटे ने उसके प्रॉमिस को पूरा किया। वो अंबेडकर म्यूजियम देखने लायक था, बिल्कुल एकदम उनकी ओरिजिनल चीज़ें वहाँ पे हैं। अंबेडकर भवन के लोगों ने बहुत सम्मानित किया मुझे, बहुत अच्छा लगा। फिर उसके बाद एक अपने ही मतलब मिशनरी हैं जो वहाँ रहते हैं, कोवेंट्री सिटी काउंसिल, उन्होंने मुझे विजिट करवाया। एक तरफ जहाँ मैं ब्रिटिश पार्लियामेंट में थी, जहाँ house of common house of lord था, जहाँ देवेंद्र जी ने पूरा अरेंजमेंट किया, बैरनेस उद्दीन जो वहाँ के जो लॉर्ड थी, उसने हाउस ऑफ लॉर्ड मुझे विजिट करवाया। वो जगह दिखाई जहाँ पूरा मतलब जिस तरीके से हाउस ऑफ कॉमन और हाउस ऑफ लॉर्ड दोनों साथ साथ होते हुए भी हाउस ऑफ कॉमन के लोग ज़्यादातर वहाँ नहीं जा सकते। बहुत महत्वपूर्ण जगह एक तरह से थी। मैं धन्यवाद दूंगी बैरनेस उद्दीन का, जो छुट्टी वहाँ पर अभी पार्लियामेंट सेशन बंद है, छुट्टी पे होते हुए भी वो मेरे लिए आई और उन्होंने पूरा विजिट करवाया, बहुत अच्छा लगा, भव्य लगा। फिर उन्होंने मुझे सम्मानित किया पेन देकर, पेन और डायरी देके। देवेंद्र सर, देवेंद्र प्रसाद जी का बहुत बड़ा योगदान उसमें रहा। फिर उसके बाद मैंने विजिट किया कोवेंट्री सिटी ऑफ काउंसिल। एक तरह से उन्होंने मुझे समझाते हुए कहा कि जैसे भारत के दूसरे जो स्टेट हैं, जैसे उनकी विधानसभा है, ऐसे ही वहाँ पे कोवेंट्री है। वहाँ राम लखन जी थे, हाउस ऑफ मतलब जो लॉर्ड वहाँ के Lord Mayor of Coventry City के, ex Lord Mayor of Coventry City के थे राम लखन जी। उन्होंने पूरा कोवेंट्री सिटी मुझे विजिट करवाया, एक तरह से विधानसभा। और मुझे जानकर आश्चर्य हुआ और एक तरह से और सोचने से तर्कशीलता बढ़ी मेरी कि वहाँ का उनका जो लोगो है वो वो हाथी भी उसके ऊपर है, वो हाथी भी उसमें है और सबसे टॉप पे बिल्ली है। मैंने राम लखन जी से सवाल बल्कि किया कि इंडिया में तो बिल्ली को अशुभ माना जाता है, हमारे यहाँ तो बिल्ली अगर रास्ता काट जाए, कोई भी कितना भी अर्जेंट काम क्यों ना हो, हमारे यहाँ आज भी ये कहा जाता है कि नहीं नहीं बिल्ली ने रास्ता काट दिया। जबकि वहाँ की कोवेंट्री सिटी में, काउंसिल में, वहाँ तो बिल्ली उनके उसका प्रतीक है। तो मैंने जब उनसे पूछा कि ये इस पे कैसे है, तो उन्होंने कहा जो हाथी जो है, हाथी ब्रिटेन का स्ट्रोंगनेस का प्रतीक है और जो बिल्ली है वो अलर्टनेस का प्रतीक है। अलर्ट है वहाँ के लोग, हर चीज़ की तरफ से अलर्ट है। ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा सबक था कि कहाँ एक तरफ हम लोग बिल्ली को अपना रास्ता काटने वाला ही समझते हैं, अशुभ समझते हैं, और दूसरी तरफ वहाँ के जो वहाँ के जो लोग हैं वो बिल्ली को अलर्ट का प्रतीक मानते हैं। ये एक बहुत बड़ी मेरे लिए सबक था। ये दर्शकों को मैं भी बताना चाहती हूँ कि ये जो चीज़ें अशुभ हैं हमारे लिए, वो अशुभ ना होकर शुभ हैं। उसके बाद अंबेडकर भवन में मैंने विजिट किया, जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो खरीदा है। मेरे लिए ये सौभाग्य कहिए या दुर्भाग्य कहिए, वो बंद है आजकल। वहाँ के लोगों से मुझे जानकारी मिली कि उसमें कुछ कंट्रोवर्सी चल रहा है, इसलिए बंद कर दिया गया है। मैंने बाहर से ही विजिट किया, जहाँ अभी पिछले दिनों रामदास अठावले जी और भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जिन्होंने विजिट किया, उस जगह पे मैं गई जहाँ बाबा साहब कहते हैं कि बाबा साहब वहाँ कई जगह पे रहे थे। ये एक शोध का विषय भी है कि न सिर्फ उस जगह पे जो खरीदा गया, इसके अलावा भी बाबा साहब कई जगह पे रहे। ये एक तरह से मेरे लिए एक सोचने विषय भी था। उसके बाद सुखदेव सिद्धू जी ने मुझे पराठे खिलाए मॉर्निंग में, मुझे बहुत अच्छा लगा। उन्होंने अपने घर पे इनवाइट किया मुझे, मुझे गिफ्ट भेंट किया पर्सनल रूप से भी। अमोल मेश्राम का मैं जिक्र जरूर करना चाहूँगी। उन्होंने मुझे यहाँ से ही, मैंने उनसे जब बात की, मलकीत सिंह बहल जी थे, उनका बहुत बड़ा योगदान इस पूरे ट्रिप में रहा। ये पूरा का पूरा जो ट्रिप था हमारे लोगों के भरपूर योगदान के साथ सफल हुआ।
इसमें गुरपाल सिंह गिल जी थे, मैं उनसे तो मैंने माफ़ी भी मांगी क्योंकि उन्होंने मुझे साउथ हॉल में इनवाइट किया था। मैंने अभी आपको बताया ना, मैंने ब्रिटेन के लंदन के चार स्टेट कवर किए और हेडेक था पूरा शेड्यूल क्योंकि टाइम कम था, मैं कवर बहुत कुछ करना चाहती थी। अपने लोग जगह जगह पे इनवाइट कर रहे थे, मैं नहीं आ, उनकी जगह पे पहुंच पा रही थी टाइम की वजह से। गुरपाल गिल जी बुजुर्ग वहाँ के हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे थे, उनसे सिर्फ फ़ोन पे ही बात हुई, लेकिन मैंने उनसे प्रॉमिस किया कि जब भी मैं लंदन में विजिट करूँगी तो ज़रूर आऊँगी आपके पास। साउथ हॉल का मेरा रहता है जिसमें गौतम चक्रवर्ती जी भी थे, संतोष दास वहाँ एक हैं, उन्होंने भी मुझे इनवाइट किया था, मैं वहाँ भी नहीं जा पाई। गौतम चक्रवर्ती से मुलाकात नहीं हुई, मलकीत सिंह बहल से भी मुलाकात नहीं हो पाई, श्रीकांत जी अपने फ्रेंड के साथ मुझे खुद मिलने आए। मतलब बहुत सारे लोग जिनका नाम भी मुझे अब मतलब थोड़ा सा दिमाग से निकल रहा है, बहुत सारी जगह पे मुझे मैंने विजिट किया, बहुत अच्छा लगा। और इनफैक्ट मैं दर्शकों को ये बताना चाहती हूँ कि मैं अभी कनाडा जा रही हूँ, वैंकूवर मेरी कॉन्फ्रेंस है जिसमें विषय मेरा रहेगा ethics in India in the specific context of Sanskrit text और ह्यूमन वैल्यूज। वहाँ से लौटते हुए मैं बल्कि लंदन विजिट करूंगी। वन नाइट स्टे मेरा लंदन का है। और गुरपाल गिल जी बुजुर्ग आदमी है भाई साहब, उन्होंने उनको मैंने कहा है कि अब की बार मैं आपके साउथ हॉल में जरूर आऊंगी। बहुत अच्छा मेरा विजिट रहा है, बहुत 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 आभारी हूँ उन दोनों का।
मैं प्रिया सिंह, Awaaz India TV channel के Metta Sanvad कार्यक्रम से डॉक्टर कौशल पंवार जी को बहुत बहुत साधुवाद करती हूँ।